Hello everyone, आज के इस सेशन में हम सॉल्व करने जा रहे हैं Class 10 Physics के चैप्टर Light Reflection and Refraction के Numericals और वो Numericals based होंगे Mirror Formula के उपर क्योंकि previous session में हमने Mirror Formula और Sign Conventions इन दोनों ही topics को एकदम Detail में जाकर करके discuss कर लिया था तो अब बारी आती है Mirror Formula के उपर कुछ बहतरीन लेवल के questions को Numericals को solve करने की जो हम करेंगे solve बिलकुल आज ही के इस session में और बस यही है हमारे आज के इस session का target hopefully आप सभी को समझ में आया होगा तो अब एक काम करते हैं इसी target को achieve करने के लिए आए हम करते हैं अपने session की शुरुआत तो इस इस विभूती खरे welcome to definite success पाच्चाला एक ऐसा platform जहां पर आपको provide करवाई जाती है एकदम quality education एक ऐसा platform जहां पर एक चीज definite है और वो है आप सभी की success तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का हमारा यह session जहां पर हम solve करेंगे numericals mirror formula के उपर cool चलो आजाओ कहानी शुरू करते हैं आज के session की और पहला सवाल हमारे सामने आ चुका है अब देखते हैं कि first question exactly हमसे क्या पूछ रहा है an object is placed at a large distance in front of a convex mirror सबसे पहली बात तो यह है बेटा कि इस सवाल में आप से बात करी जा रही है convex mirror के ऊपर ठीक है यह convex mirror है और उसके सामने object रखा हुआ है exactly कितने distance पे रखा हुआ है यह तो हमको नहीं बताया गया सवाल में बस इतना बोला गया है कि हाँ convex mirror के सामने रखा है object और बहुत दूर रखा हुआ है कितने दूर रखा हुआ है नहीं पता बस इतना बोला गया है कि large distance पर है तो बिटा कितना large infinity मालने है क्योंकि हमारे लिए तो अगर हम यह बोले कि mirror के सामने object बहुत दूर रखा हुआ है तो दूर का मतलब क्या होता है infinity होता है तो यहाँ पर अपन सबसे पहले लिख लेते हैं कि mirror है अपना convex ठीक है और object distance क्या हो जाएगा infinity क्यों क्योंकि सवाल खुद बोल रहा है कि बहुत दूर रखा हुआ है object convex mirror के सामने कितने दूर नहीं पता तो infinity ले लेते हैं या तो तुम दो कि object exactly कितने दूर पर रखा हुआ है mirror के सामने या mirror से कितने दूर पर रखा हुआ है object यह तो तुम दो पर अगर नहीं दिया और तुमने यह भी बोल दिया कि भाई large distance पर रखा हुआ है तो फिर हम क्या करेंगे infinity ले रहेंगे मर्जी हमारी radius of curvature क्या बात है radius of curvature यहां पर आपको दिया हो है 60 cm how far is the image formed how far is the image behind the mirror यह बात सबको पता है अब तक तो चली गई होगी सबको पता है ना कि जो convex mirror होता है बेटा वो हमेशा virtual and erect image बनाता है हमेशा यह virtual and erect image बनाता है मतलब कि image हमेशा कहा बनती है in case of convex mirror mirror के पीछे बनती है पीछे आप बोल सकते हो कि positive x-axis पर बनती है तो पीछे तो बन रही है image लेकिन कितने पीछे बन रही है image distance यहां पर आप से पूछा गया है ठीक है? object distance clearly नोने बताया नहीं था तो हमने infinity ले लिया radius of curvature दिया हुआ वो formula याद है कि नहीं याद है सबसे पहला formula जो अपन ने इस chapter में पढ़ा था यह focal length is equals to radius of curvature का आधा तो यदि तुमको यह दिया हुआ है तो तुम यह निकाल सकते हो ना आज आपन सबसे पहले निकाल के रखी लेता है किस्सा खतम करो तो convex जो mirror है अपने पास उसकी focal length कितनी आ जाएगी बेटा कितना radius of curvature 60 cm उसका आधा कर दो अरे आधा कर दो ना कितनी आ जाएगी focal length focal length आ जाएगी 30 cm तो लो और यह अपन यहाँ पर लिख देता है कि focal length आ गई अपनी 30 cm चीक है तो focal length दी हुई है निकालना क्या है image distance निकालना है कि exactly कितने मिरर से convex mirror से exactly कितने दूरी पर जो है image बन रही है बन रही है mirror के पीछे बन रही है लेकिन exactly कितने दूरी पर तो आपन को निकालना हो क्या करेंगे आरे U आपको दिया हुआ है F आपको दिया हुआ है मतलब आपने निकाल लिया, है न, V पूछा गया है, तो क्या करोगे, U, V और F के बीच में, जो एक relation बनता है, वो relation कौन से formula से जो है न, बिटा सामने निकल करके आता है, अरे mirror formula, अरे पढ़ ही, कितने formula हैं, अभी तक अपने इस chapter में, गिनके दो ही तो पढ़े हैं, एक यह वाला हो गया, और एक mirror formula हो गया, तो लगाओ ना mirror formula, 1 upon V plus 1 upon U is equals to 1 upon F, अच्छा, जब अपने पिछले session में mirror formula पढ़ा था, उसके बाद में अपने sign conventions भी पढ़े थे, और sign conventions में मैंने आपको बताया था, कि आप जब भी यह formula लगाते हूँ, चाहे concave mirror के लिए, चाहे convex mirror के लिए, आप यहाँ पर जो भी values पुट करोगे, आपको इनके respective sign भी डालने होंगे, मतलब अगर आप object distance की value रख रहे हो ना, तो पस value नहीं रख दोगे, sign भी डालोगे, कि positive होगा, negative होगा, मुझे नहीं पता, वो आपको अपनी याददाश के हिसाब से सोच समझ करके डालना पड़ेगा, यदि आप focal length की value पुट कर रहे हो, तो इसे value नहीं लिखोगे, साथ में sign भी लगाओगे, respective sign लगाना जरूरी है, वरना चाहे तुम्हारा formula कितना भी सही क्यों नहीं हो, calculation तुम्हारी सही नहीं बैठेगी, और अगर नहीं बैठेगी, तो पर answer भी समझ लो, सही नहीं आएगा, है ना, तो sign conventions पढ़ाने का यही मकसद था, कि तुम इस formula को सही तरीके से apply कर पाओ, calculation तुम्हारी सही हो, ठीक है, चलो, तो यह होगी अपना mirror formula, और इसी को हमें इस्तेमाल करना है, क्या निकालने के लिए, यह, क्या बोलते हैं इसको, अरे image distance निकालने के लिए, तो एक काम कर सकते हैं न बेटा, इस formula को अपन थोड़ा सा rearrange कर लेते हैं, मतलब, इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकती हूँ न, ज़गा नहीं है, ऐसे side में लिख रही हूँ, 1 upon V is equals to 1 upon F, minus 1 upon U भी तो लिख सकते हैं, थोड़ा सा rearrange कर दिया हैं मैंने, अपनी convenience के हिसाब से, ठीक है, आप यह मैं समझने हैं कि मैं आपने तो वक्त बदल दिया, जजबाद बदल दिया, formula बदल दिया, अरे बदला नहीं है यार, बस उसी को थोड़ा सा rearrange कर दिया, अपना main formula क्या है, 1 upon v plus 1 upon u is equal to 1 upon f, मैंने क्या करा, 1 upon u, ये वाले term को उठा करके, मैं left hand side से, right hand side में ले आई हूँ, और क्योंकि ये LHS से RHS में आया है, तो इसका जो sign बटा, वो भी positive से negative हो जाएगा, तो बस यहाँ पर हमने वही करा हुआ है, 1 upon v is equal to 1 upon f minus 1 upon u, अब क्या करेंगे, formula तो अपने rearrange कर दिया, अब सारी values पूट कर दो, along with their respective sign, 1 upon v तो निकालना है, is equal to 1 upon f की जगा पर क्या लिखोगे, 1 upon f की जगा आप बोलोगे कि मैं, focal length हमने निकाल ली थी 30 cm, focal length जो है मैं हमने निकाल ली थी 30 cm, तो यहाँ पर अपन वही रख देते हैं, कितना 1 upon 30, negative में रखेंगे, positive में रखेंगे, यार करो, पिछला session, sign conventions पढ़ाये थे कि नहीं पढ़ाये थे, concave mirror के लिए तुमको मैंने अलग पढ़ाया था, convex mirror के लिए तुमको मैंने अलग पढ़ाया था, बस उसी को याद करके जो है, बताओ यहाँ पर, यहाँ पर convex mirror की focal length की बाद हो रही है बेटा, value put कर दी है sign क्या लगाऊं मैं, negative या positive, सोच के देखो, यह xy plane था अपना, ठीक है, यह xy plane था, यह था अपना convex mirror कुछ इस तरीके से रखा था अपन ने, अब आप बोलोगी कि मैं, आपने ऐसा क्यों रखा, और भी तो तरीके हो सकते हैं, नहीं, और तरीके नहीं हो सकते हैं, यह एग ही तरीका होता है, अपने xy plane पर, convex mirror को रखने का, आप बोलोगी कि मैं, इतलोता तरीका यही क्यों है, तो तुम्हें यह पता करने के लिए, पिछला सेशन जा करके देखना पड़ेगा, क्योंकि पिछले सेशन में, यह चीज मैंने समझाई है, कि हम क्यों convex mirror को xy plane पर ऐसे रखेंगे, ठीक है, तो इसका, जो वो है न, क्या बोलते हैं, है न, नियन यही बोलता है, कि object हमेशा कहां रखा जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड पर, लेफ्ट हैंड साइड बोले तो, अरे, negative x-axis, तो उसका distance होगा न, mirror से, वो अपन कहां से ना पेंगे, हमेशा negative x-axis से, इसलिए object distance is always negative, ठीक है, लेकिन यह क्या अपना convex mirror है, तो mirror है, मतलब convex mirror है, तो हमेशा क्या करेगा, virtual और erect image बनाएगा, मतलब image कहां बनेगी mirror के पीछे, mirror के पीछे बोले तो कहां, positive x-axis पर, तो image का जो distance होगा न, इस virtual और erect image का जो distance होगा, mirror के pole से, वो अपन कहां से ना पेंगे, positive x-axis से, तो इसलिए in case of convex mirror, आप बहुँ सकते हो कि image distance is always positive, क्योंकि वो तो हमेशा क्या बनाता है, virtual और erect image बनाता है, virtual erect image का बनती है, पीटा हमेशा positive x-axis पर, ठीक है, तो यहाँ पर आपकी पीटा, जो भी V की value आएगी, वो positive में आनी चाहिए, एक होता है ना कि हम cross-tech कर लें, कि हमने जो solve किया है, वो सही किया है कि नहीं किया है, तो तुम कैसे पता लगा सकते हो, sign से पता लगा सकते हो, कि अगर तुम्हारा यहाँ पर image distance है, वो यदि आप बोल सकते हो कि positive में आया, है ना, यदि तुम्हारा यहाँ पर image distance positive में आया, तो समझ लेना कि तुमने कहीं न कहीं सही काम किया है, सही तुमने calculation करी है, क्यों? Convex mirror है, हमेशा virtual और image, virtual और क्या बोलता है, erect image बनाएगा, image हमेशा कहा बनेगी positive x-axis पर, उसका distance आप mirror से कहां से न आपोगे, positive x-axis से न आपोगे, तो image distance हमेशा positive में ही आना चाहिए, तो अगर तुम्हारा positive में आ, इसका मतलब तुमने सही क्या, और अगर तुम्हारा negative में आया, मतलब तुमने तो convex mirror से क्या करा है, real inverted image बना दी है, है, यदि image distance तुम्हारा यहाँ पर negative में आगे, इसका मतलब क्या, कि image कहां बन गी, negative x-axis पर, मतलब real image बना दी तुमने convex mirror की मदद से, जो possible ही नहीं, उसके बस की ही नहीं यह बिटा, कि वो क्या करें, real inverted image बना है, तुमने जो जबर जशी करके, उसको उससे बन वाली है, ठीक है, तो हाँ, हाँ, अपन तो उसकी बात कर रहे था, फोकस की बात कर रहे था, हाँ, focal length की value यहाँ पर मैंने रख दी है, sign क्या लूँ, तो तुमके बात पता होनी चाहिए, कि convex mirror का जो focus है, उसका जो center of curvature, यह कहां लाए करता है, convex mirror का focus और उसका center of curvature, लाए करता है mirror के पीछे, यानि कि, suppose यह है इसका focus, और यह है इसका center of curvature, दोनों कहां लाए कर रहे हैं, mirror के पीछे, पीछे मतलब कहा, positive x-axis पर, तो focus और pole के बीच का जो distance है, जिसको अपन focal length बोलते हैं बेटा, वो अपन कहां से नापेंगे, positive x-axis से, तो इसकी focal length क्या होती है, हमेशा positive होती है, concave की हमेशा negative, focal length और convex की हमेशा positive, यह गभी change नहीं होगा, concave की focal length हमेशा negative, convex mirror की, जो focal length है, वो always positive, ठीक है, तो यहाँ पर positive ही, अपन लेंगे focal length को, और positive के लिए तुमको पता है, कि asset sign लगाते नहीं है, negative होता है, तो लगा देते हैं, positive के लिए understood है, कि वो positive ही है, कुछ नहीं लगाया, मतलब positive, ठीक है, फिर यह formula का negative sign है बेटा, ठीक है, जो अपन ने यहाँ से one upon you को, अपन यहाँ से लेकर के यहाँ गए थे, तो यह वो वाला negative sign है, ठीक है, अब one upon you की जगा पे क्या रखनें बेटा, one upon you की जगा पे, object distance कितना है, object distance है infinity, तो यहाँ पर अपन one upon you की जगा पे क्या रख सकते हैं, one upon infinity, क्योंकि object distance क्या है, infinity क्यों, बोला है बहुत दूर रखा हुआ है, कितने दूर infinity, तो one upon you की जगा पे पे ने क्या रख दिया, one upon infinity, negative बेपॉजिटिव, यह मत, बोला कि मैं infinity तो sign नहीं भी लें तो चलेगा, sign तो तुमको लेना ही है, तुम यह मत देखो कि infinity है, यहाँ पर कुछ और जो है ना, वो है, digit है, तुम तो sign रखने की आदत अभी से डालो, जैसे कि focal length में पनने देखा कि यहाँ positive होनी चाहिए, वो तुमने डाल दिया, अब तुम यह देखो कि object distance क्या होता है, object distance मैंने अभी अभी बताया था कि it is always negative, तो यहाँ पर minus, minus बेटा, minus one upon infinity होना चाहिए, ठीक है, infinity की जगह पर अगर कुछ और value होती, 10 होती, 20 होती, कुछ भी होती, तो तुम्हे sign तो तब भी रखना पड़ता, infinity इसका मतले भी नहीं कि sign नहीं रखोगे, sign तो रखना पड़ेगा, ठीक है, चल, अब इसको पन solve करते हैं बेटा, bracket खोलेंगे तो minus minus plus हो जाएगा, basic maths मुझस से मत पूछना, राउल सर से पूछना, तो 1 upon V is equal to 1 upon 30, bracket खोलेंगे, minus minus plus हो जाएगा, plus 1 upon infinity, अब 1 upon infinity तुमको पता है, मेरे सबस्टो जीरो होता है, ठीक है, जहां तक मेरी maths, जहां तक मुझे आती है, तो ये तो पूरा बेटा, टर्म 0 हो जाएगा, ये टर्म तो पूरा 0 हो जाएगा, बचा क्या, बचा 1 upon V is equal to 1 upon 30, क्या करेंगे इसका, उल्टा कर दो, तो V is equal to 30 cm हो जाएगा, V is equal to 30 cm हो जाएगा, है ना, positive या negative, अफ्कोर्स positive, और ये ही तो मैंने आप से कहा था, कि आप चेक कर सकते हो इस case में, कि convex mirror है, image distance हमेशा, इस case में, positive ही आना चाहिए, और अगर आपका positive में आया, इसका मतलब आपने सही किया है, तो देखा चाहिए तो यहाँ पर कोई calculation मतलब लगा formula, लेकिन calculation करनी नहीं पड़ी, एक मात्र calculation हमने बस ये करी थी, radius of curvature से focal length निकालने के लिए, ठीक है, लो मेरा मुँ मत देखो, इसका screenshot लो फटा फट से, वीडियो को pause कर लेना, और screenshot ले लेना, ठीक है, चले, आगे बढ़े, ये देखो, वही solve किया हुआ है बेटा, कुछ अलग अनोखा नहीं है, बस इन्होंने, 1 by F को 2 by R लिख दिया है, और कुछ नहीं किया, जीसे कि F is equals to, R by 2 होता है न, अब अगर मुझे 1 upon F निकले हैं, तो मैं क्या करूँगी, इस कुल्टा कर दूँगी, 2 by R कर दूँगी, तो मैंने value, मतलब यहां पर, मैंने सीधे, focal length calculate कर ली थी, और यहां पर जो है, calculate नहीं करा, 1 upon F की जगर पे 2 by R रग दिया, तो उससे कोई फरक पढ़ता नहीं, आंसर तुमारा वही आएगा, 30 cm, चीक है, अगले सवाल पर आते हैं बिटा, an object is placed at a distance of, अच्छा, यह जो आपन numericals solve कर रहे हैं बिटा, भी तुमको लगेगा कि मैं, कुछ questions करने के बाद, you will realize कि मैं, same तरह के questions आ रहे हैं, actually है क्या, जब अगले session में, इसके अगले session में, जब अगले session में, जब अपन magnification पढ़ लेंगे न, फिर आएगी मज़े, फिर क्या होगा न, magnification along with mirror formula, इन दोनों को combine करके, फिर अपने पास, अच्छे level के जो है न, और अच्छे level के questions आ जाएंगे, तो अभी तो तुम्हें कुछ questions को solve करने के बाद लगेगा, कि मैं, एक जैसे ही आ रहा है, एक जैसे ही आ रहा है, तो formula एक ही है न, बिटा भी अपने पास, तो इसलिए सवाल तुम्हें अभी एक जैसी दिखेंगे, लेकिन एक बड़ अपन magnification पढ़ लें, फिर आएंगे अच्छे सवाल, चीक है, an object is placed at a distance of 10 cm, from the pole of a concave mirror, कौन सा mirror है, पहली बात तो यह देख लिया करो, concave है बहुत बढ़िया, लिख लो यहाँ पर, concave mirror है, और इसके सामने object रखा हुआ है, 10 cm के distance याने की, object distance तुमको यहाँ पर दिया हुआ है, कितना हुआ है 10 cm, negative लेंगे, positive लेंगे, object distance, always negative, जहां तुमको देखे object distance, तुरंट क्या करो, उसके सामने जा करके, negative का सामने लगा दिया करो, और कुछ देखा ही मत करो, ठीक है, if the image, अच्छा, its image is formed at 6 cm from its pole, ओके, object की बेटा image बन रही है, 6 cm की दूरी से, from its pole, calculate the focal length of the mirror, आपको जो है, अच्छा, image distance भी यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ठीक है, negative में लेंगे, focal length यहाँ पर आपको निकालनी होगी, तो बेटा, U given है, V given है, क्या करेंगे, क्या करेंगे, मैं लगा, U दिया है, V given, U भी दिया है, V भी दिया है, और F निकालना है, तो वही लगा देंगे अपना mirror formula, मैंने पहली कहा है न, कि अभी तक ले दे करके, दो ही तो formula पढ़ें इस chapter में, एक formula छोटा सा है लगा चुके हैं, बचा दूसरा, वही लगाना है, 1 upon V plus 1 upon U is equals to 1 upon F, अब यहाँ पर कुछ तुमें जंजट करने की जरुवत नहीं है, मतलब formula को rearrange करने की जरुवत नहीं है, ऐसे ही काम चल जाएगा, ठीक है, आजओ, 1 upon V की जगह पर क्या रखेंगे बिटा अपन, minus 1 upon 6, ठीक है, minus 1 upon 6, minus 1 upon 6, यह plus कौन सा है, formula का plus है, ठीक है, 1 by U की जगह पर क्या रखेंगे, 1 by U की जगह पर रखेंगे अपन, bracket मार के, minus 1 upon 10, क्योंकि object distance is always negative, और image, जो अपना concave mirror है, बिटा वो तो अपन बोल सकते हैं, कि most of the cases में, real और inverted image ही बनाता है, मतलब image का बनती है, in front of the mirror, negative x axis पर, तो image distance यहाँ पर negative हो जाएगा, इसलिए minus 1 by 6 plus, 1 by U की जगह पर minus 1 by 10, is equals to, 1 upon focal length, अब देखो ऐसा है, अब इसको check कैसी किया जाएगे, हमने जो करा है, वो सही किया की नहीं किया, बिटा यह अपना concave mirror है, और, जुसकी focal length होती है, वो हमिशा negative ही होती है, जैसे कि convex mirror के लिए अपनने बोला, कि उसका focus कहां लाए करता है, behind the mirror, यानि कि positive x-axis पर, तो focal length in case of convex mirror, हमेशा positive होती है, similarly in case of concave mirror, उसका focus कहां लाए करता है, in front of the mirror, reflecting surface के तरफ वाला side, यानि कि negative x-axis पर, तो focus और pole के बीच के distance, कहां से नापोगे, negative x-axis से, तो concave mirror, जो focal length है बिटा, वो हमेशा negative ही होती है, यहाँ पर आप से focal length निकालने के लिए बोला गया है, तो यदी तो आपकी जो focal length है, इस case में यदी आपकी focal length negative में आ रही है, इसका मतलब तुमने बिल्कुल सही sign रख करके calculate किया है, और अगर तुमारी कुछ कारणों से focal length positive हो जाती है, तो मतलब समर्लो तुमने कहीं न कहीं गरबड करी है, तो sign कहीं गलत रखा है, या calculation में कहीं गरबड करी है, ठीक है, calculation वैसे यहाँ पर easy ही आती, बहुत difficult नहीं आती है calculation, मुद्दा होता है sign का, तो focal length बिटा अपने दिवांग में बिठा लो, concave mirror है, तो focal length negative में ही आनी चाहिए, और अगर positive में आ लिए, मतलब बड़ बड़ किया है, ठीक है, चलो देखते हैं, अब इसको solve करते हैं, bracket खो लेंगे बिटा, तो यह plus minus minus हो जाएगा न, तो minus 1 by 6 minus, bracket खो लेंगे, plus minus minus, 1 by 10 is equals to 1 upon m, अब तुम लोग यहाँ पर common factor लेते हो, मैं common factor नहीं लेती हूँ, ठीक है, मैं तो जो अपन बच्पन में जैसे करते थे न, solve division बाला, मैं वैसे करती हूँ, ठीक है, ऐसे, मैं नहीं लेती common factor, मुझे न, उसमें confidence नहीं आता, पता नहीं क्यों, लगता है, मेरा अगरबड हो जाएगा, तो जो, देखो, मैं यह नहीं बोलूँगी, कि मैं इस तरीके से कर रही हूँ, तो तरीका तो तुम भी ऐसी करो, तुम common factor मत रहीं, जो तरीका तुम्हें आता है, जो तुम्हें सही लगता है, जिस पर तुमारा confidence से तुम वो करो, मुझे इस method पर confidence से तुम्हें ऐसी solve करों टी, ठीक है, तो जाएगा, minus 10, minus 6, is equals to 1 upon F, minus 10 minus 6 minus minus plus होता है तो कितना हो जाएगा बेटा, यह minus 16 by 6 into 10 is equals to 1 upon F कुछ कटेगा, हाँ बलकुर कटेगा 2, 3s are 6 होता है 2, 8s are 16 होता है अभी पिर 2 से कट सकता है 2, 5s are 10, 2, 4s are 8 बचा कितना बेटा 4, मतलब minus 4 by 5, 3s are 15 है ना, यह नीचे 5 है नीचे 5 है, यह 2, 5s are 10 2, 4s are 8 चीचे, तो क्या बचेगा minus 4 by 15 is equals to 1 upon F अपन को तो F चाहिए, अपन क्या करेंगे स्कूल्टा कर देंगे, तो minus 15 by 4 is equals to, यह F हो जाएगा अब आप इस score solve कर दो कितना आजाएगा, 4, 1 is a 4 4, 2 is a 8 4, 3 is a 12 ठीक है, 4, 3 is a 12 सभी कर रहा है ना मैंने, हाँ फिर इसके बाद में 3 point something कुछ आपका आ जाएगा है ना, तो कितना आएगा यारा, अब पूरा solve नहीं कर रही मैं हाँ, तो minus 3.75 cm यह आ गई बेटा, आपके concave mirror की focal length अरे 15 by 4 को solve करोगे ना, तो इतना जाएगा minus 3.75 cm आ जाएगा, ठीक है minus आ रहा है की नहीं आ रहा है, तुम वो देख लो focal length है बेटा, concave mirror की, negative में ही आएगी, यह देख लो, ठीक है, आगे बाड़े an object is placed at a distance of 6 cm from a convex mirror, फिर से आ गया convex mirror mirror कौन सा है, convex सामने रखा हुआ है object, और इस बार object कितने distance पर रखा हुआ है mirror से वो भी दिया हुआ है, मतला क्या आपको object distance दिया हुआ है 6 cm, negative, positive negative focal length, ओहो, दी हुई है, कितनी दी हुई है, 12 cm negative, positive, बाड़ा convex में जा रहे, focal length में दा मिशा positive आएगी find the position and the nature of the image position मतलब वो image distance यहाँ पर आपकसे निकालने के लिए बोला गया और image का nature बोला गया है निकालने के लिए, तो बेटा nature तो देखो ऐसा है कि convex mirror है वो हमेशा ही virtual erect or diminished image बनाएगा तो इसमें तो आँख बंद करके लिख देना क्या virtual देवदास है ना एक नंबर का convex mirror हमेशा क्या करेगा DEV virtual erect or diminished image बनाएगा virtual erect and diminished image बनाएगा nature की तो क्या ही बोलें अब फटक से क्या करो लगाओ mirror formula निकाल लो भी की value one upon v plus one upon u is equals to one upon f क्या करें formula को रोड़ा से rearrange कर देते हैं one upon v is equals to one upon f minus one upon u कर देते हैं अब सारी values put कर दो along with their sign one by f की चेगा पे क्या लिख देंगे अपन one by twelve negative positive positive ये बेटा negative sign formula का negative sign है bracket डाल के लिख दो one upon u क्या लिखेंगे one upon u one upon six negative positive negative क्यों object distance हमेशा negative ही होता है तो one by u की जगा पेपर ने क्या रिख दिया minus one by six अब bracket खोलेंगे बेटा negative positive हो जाएगा तो one by twelve plus one by six ठीक है minus minus positive हो गया अब इसको कर लो solve और क्या इसको अम बहुत ही तो बहुत ही फुद्दू सवाल बन गया बारा में क्या multiply करेंगे बारा आ जाए कर दो छाह में क्या multiply कर दें कि बारा आ जाए दो कर दो six to the twelve ये कितना हो जाएगा one upon v is equals to two plus one three by twelve अब ये उल्टा है ना अपन इसको मतलब सीधा कर लेते हैं फोर सेंटीमेटर सबका आ गया फोर सेंटीमेटर के नहीं image distance यहां पर आ गया फोर सेंटीमेटर अब क्योंकि अपने पास convex mirror था और हमसे image की position निकालने के लिए बोली गी तो तुमको पता होना चाहिए था कि बहुँ convex mirror हमेशा वर्च्वल और एरेक्ट इमेज ही बनाएगा है ना मतलब image हमेशा कहा बनेगी positive x-axis पर इसका मतलब image distance यहां पर positive ही आना चाहिए था आया positive इसका मतलब तुमने सही किया है ठीक लो इसका screenshot लो और क्या विडियो को pause कर लेना और screenshot ले लेना ठीक आगे बढ़ते हैं अगर मेरी writing तुम्हें समझ में ना है तो तुम इसका भी ले सकते हो screenshot ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है चलिए next question a concave mirror of focal length 10 cm is kept in front of an object at a distance of 50 cm from it अच्छा concave mirror है लिख लो सबसे पहले mirror कौन सा है concave है focal length कितनी दिवी है focal length दिवी है 10 cm negative लेंगे positive लेंगे concave mirror है focal length हमेशा negative होगी देखो शुरुमात में आपको इसा लगेगा कि मैम कितना कुछ है याद करने के लिए confuse हो रहे है negative positive में तो बेटा वो confusion आपकी मतलब एकदम से तो नहीं जाएगी वो gradually ही जाएगी जैसे जैसे आप questions को solve करने की practice करते जाओगे मैं यह नहीं कहने हूँ कि बस दो सवाल के बाद कहने को तो पिछले session में भी मैं आपको क्या कर सकती थी session के मनलब topic को finish करने के बाद मैं दो सवाल करवा देती एक concave को एक convex का और बात महीं खतम हो जाती नहीं हमें practice करनी है तो इसके लिए अलग से मैं आपके लिए session लेकर क्या हूँ जहां पर अपन सिर्फ क्या करेंगे numerical की practice करेंगे और उसके अलावा अगले session में जब अपन magnification पढ़ लेंगे न उसके next session में तो अपन और भी बहुत सारे numerical solve करेंगे ठीक है चलो तो कुल मिला करके यह हो गया अपना क्या concave मेरा इसकी focal length हमेशा negative में आएगी focal length हो गई okay of an object object distance भी यहां पर आपको given है object distance भी यहां पर आपको given है बेटा at a distance of 50 cm from it तो object distance तो बेटा आँख बन करके negative में लिया करो पूछा क्या गया है if the object is one centimeter high what will be the size of the image अच्छा यह सवाल आपसे बनेगा नहीं क्यों नहीं बनेगा क्योंकि यह है magnification का question यह आपसे नहीं बनने वाला लेकिन फिर भी अपन इस question को solve करेंगे कैसे solve करेंगे अपर यहां पर image distance निकाल लेंगे actually जब अपन magnification पढ़ लेंगे ना उसके बाद में अपन यह वाला question एक बार फिर से solve करेंगे है ना तो उस समय magnification निकालने के लिए भी image की height निकालने के लिए भी बिटा तुमको V तो निकाल नहीं पड़ेगा तो अपन यह काम करते है यह जो question का जो यह वाला पार्ट है यह अपन बाद में solve करेंगे जब अपन magnification पढ़ लेंगे अभी के लिए अपन यह काम करते है अपन V की value निकाल लेते हैं आजो लगाते है मिरा फॉर्मुला 1 upon V plus 1 upon U is equals to 1 upon F 1 upon U को यहां ले हो कर दो formula rearrange 1 upon V is equals to 1 upon F minus 1 upon U अब सारी बेटा values along with their respective sign रख दो 1 upon F की जगा पर क्या रख देंगे minus 1 by 10 कोई दिक्कत यह negative बेटा formula का negative है यह देखो 1 by U की जगा पर क्या रख देंगे minus 1 by 50 अब क्या करेंगे खोलेंगे bracket negative negative positive हो जाएगा तो जगा नहीं है इसलिए यहां लिख दे रही हूँ minus 1 by 10 minus minus यह plus हो जाएगा plus 1 by 50 अब इसको solve कर लो मैं नहीं लूँ भी common factor ठीक है मुझ से मत बोलना कि मैं common factor ले लो यह 50 कम 60 अधा लग रहा है चलो यह हो जाएगा minus 50 plus 10 है ना minus 50 plus 10 तो भीटा minus plus क्या होता है minus यह होता है ना तो 50 में से 10 minus कर दो minus plus क्या होता है minus तो 50 में से 10 minus कर दो कितना जाएगा 40 और sign कौन सा लेंगे बड़े number का 50 वर 10 में से बड़ा number कौन सा है 50 उसका sign क्या है negative तो यहां पर हम sign ले लेंगे negative by 10 into 50 कुछ कटेगा बिलकुल कटेगा नीचे का एक 0 ऊपर की एक 0 से कट जाएगा अभी भी कट सकता है 2 1s are 2 sorry 2 4s are 2 2s are 4 sorry मैं क्या बोल रहे हूं 2 2s are 4 और 2 5s are 10 है ना 2 से कट गया और कुछ कट सकता है नहीं कट सकता अब एक काम करते है अब उसको पर लिख लेते हैं तो 1 upon V कितना होगे पिटा 1 upon V होगए अपना minus 2 by 5 5s अभी नीचे क्या है पिट से एक 5 2 5 है ना उनको multiply कर दो कितना हो जाएगा 25 तो 1 upon V कितना हो जाएगा minus 2 by 25 इसको उल्टा कर दो कितना हो जाएगा V is equals to minus 25 by 2 कितना हो जाएगा V is equal to minus 12.5 cm 25 का आदा बेटा 12.5 होता है सबको पता ही होगा तो V के value कितनी आ जाएगी minus 12.5 cm क्या यहाँ पर हमने सही किया है अर बिल्कुल सही किया है भई किसने बोला कि हमने गलत किया है ठीक है तो image की जो distance है from the mirror का pole कितना आ गया minus 12.5 cm ठीक है तो बात यहाँ पर कुछ अलग थी पूछा यहाँ पर कुछ अलग यहाँ था लेकिन जो पूछा गया था उसको निकालने के लिए भी image distance निकालना पड़ता है जब magnification का formula देख लेंगे तब आपको यह बात बहतर तरीके से समझ में आएगी कितना आगया image distance minus 12.5 cm अगर आपको मेरी writing सब्सक्राइब यहाँ से भी screenshot ले सकते हो next question how far from a lamp must a concave mirror of focal length again हमारे पास क्या है बटा concave mirror है किती focal length दी हुई है इसकी focal length दी हुई है अच्छा 3 meter 3 meter बिटा centimeter नहीं meter है ठीक है और focal length negative या positive अरे negative focal length na concave mirror कि मैं नेगेटिव ही होती है how far from a lamp must a concave of focal length this be placed in order to throw its image on a screen 8 meters from the lens बिटा screen पर आप बोलोगे कि मैं basically यहाँ पर object distance पूछा हुआ है कि कितने distance पर रखे हम lamp को concave mirror के सामने कि उसकी जो image है वो जो है क्या to throw its image on the screen 8 meters from the lamp है ना कि इतने आप बोल सकते हो कि दूरी पर जो है उसकी image बन जाए screen पर तो हम कहां रख दें तो object distance basically यहाँ पर आप से पूछा गया है लेकिन आप बोलोगे कि मैं ऐसे तो फिर concave mirror virtual image भी बनाता है है ना भई चेक करने के लिए हम क्या करते है image distance अगर negative में आ रहा है positive में आ रहा है वो देखते है अज़ा यहाँ पर तो object distance यहाँ पर हमें निकालना है ठीक है तो मैं image का जो distance होगा वो जो भी होगा वो negative में लेंगे या positive में लेंगे कि कैसे पता चलेगा तो बिटा ज़रा यह देखो न कि lamp की जो image है वो बन कहा रही है वो बन रही है screen की ओपर और मैं आपको यह 454 बर बता चुकी हूं कि screen पर हमेशा real image obtain की जाती है virtual image को आप कभी भी screen पर obtain करी नहीं सकते हो तो यदि हम यहाँ पर बोल रहे है कि concave mirror क्या कर रहा है lamp की image बना रहा है जो obtain करी जा रही है screen पर इसका मतलब क्या कि जो image बन रही है lamp की वो कैसी है अरे real है ना real image negative x-axis पर बन रही है तो उसका जो distance होगा image कर बिटा जो distance होगा ना mirror से वो कहां से नापेंगे अपन negative x-axis से ही measure करेंगे तो बिटा image distance यहाँ पर क्या लेंगे अपन negative ही लेंगे positive नहीं लेंगे क्योंकि आप बोलोगे कि मैं हम जो concave है वो तो मतलब virtual भी बनाता है real भी बनाता है तो हमें कैसे पता चलेगा लेंग कि यहां पर इमेज बन रही है वो रियल है या वर्चुल है मतलब कि फॉर्मुले में हम वी की वैलू का साइन क्या रखेंगे negative positive तो सवाल खुद बोल रहे है कि screen पर बन रही है image screen पर बन रही है इसका मतलब क्या real image है ठीक है और वैल्यू क्या हो जाएगी वैल्यू जाएगी एट सेंटी मीटर सॉरी मीटर है ना वैल्यू भी दी हुई है एट मीटर अब क्या करेंगे कुछ नहीं बेटा अब तो बस mirror formula लगाना रहे गया है और कुछ नहीं करना 1 upon V minus sorry plus 1 upon U is equals to 1 by F U निकालना तो एक काम करो ना अब अपना एक बार फिर से अपने formula को थोड़ा से rearrange कर लेते हैं कैसे इस बार 1 upon F को अपन यहां ले आते हैं और 1 by U को अपन वहां फेग देते हैं या आप ऐसा भी कर सकते हो कि 1 by V को यहां ले आओ ठीक है तो 1 upon U is equals to 1 by F minus 1 upon V क्योंकि अपन left hand side से right hand side में ले किया है 1 upon V को तो इसका sign क्या होगा बिटा positive से negative होगा ठीक है अब रख दो सारी values formula में और क्या 1 upon U is equals to 1 upon F की जगा पर क्या रख देंगे minus 1 by 3 क्योंकि focal length तो बिटा negative ही होगी यह negative formula का negative है 1 by V की जगा पर क्या रखेंगे क्योंकि screen पर बन रही इमेज मतलब कि वो कैसी है रियल है रियल इमेज कहां बनती है negative x axis पर तो यहां पर जो image distance होगा वो negative में जाएगा minus 1 by 8 क्या करेंगे bracket खोलेंगे तो negative negative positive हो जाएगा तो 1 by U is equals to minus 1 by 3 minus minus plus 1 by 8 ठीक है तो 1 upon U अब इसको solve करो ना बिटा अब क्या बचा 3 और 8 तो 3 में क्या multiply करें कि इतना आ जाए 8 multiply कर दो तो minus 8 plus 8 में क्या multiply करें कि इतना आ जाए 3 कर दो तो plus 3 तो minus plus क्या होता है बिटा minus मतलब कि 8 में से 3 को minus कर दो ठीक है कितना आ जाएगा 5 आ जाएगा 1 upon U कितना आगा है बिटा? Minus 5 by 8 into 3 24 ठीक है? इसको भी उल्टा कर दो तो U is equals to minus 24 by 5 आजाएगा 4 point something कुछ आजाएगी U की value 4 point 8 meters minus 4 point 8 meters easy था? object distance दिया हुआ था? नहीं, निकालना था? क्या बोल रही हो मैं? focal end दी हुई थी और image distance यहाँ पर आपको दिया हुआ था और बस यहाँ पर आपको जो है ना बस sign का खेल था कि मैं screen पर बन रही है image तो real image होगी तो बस image का जो distance होगा वो आपको negative में रखना था focal end तो negative होती है आगे आपको object distance कितना? minus 4.8 meters लो इसका फटा फट से screenshot ले लो फटा फट से स्क्रीन शॉट ले लो ठीक है? अगे बढ़े अच्छा मेरी writing अगर संवन में ना है तो अब इसका भी ले सकते हो screen shot आगे बढ़ते हैं बच्चो an object is located 20 cm in front of a concave mirror again कौन सा mirror है? concave है तो object distance तो खेर हमेशे ही negative होता है focal length भी यहाँ पर हमें negative ही ली नहीं होगी ठीक है? ओके an object is located 20 cm in front of a अच्छा object distance आपको दिया होगा है वो तमेशा negative में ही लोगे और radius of curvature दिया होगा है 60 cm तो focal length कितनी हो जाएगी बटा? इसकी आधी minus 30 cm, यह repeat तो नहीं हो गया है find the position and the nature of the image formed अब इस case में आपको image का nature और उसकी position बतानी है एक बार आप position पता कर लो तो nature आपको अपने आप समयन में आ जाएगा ठीक है? आप क्या करो? image की position पता कर लो कैसे पता करोगे? वही? लगाओगे मिनल formula 1 upon V is equals to अब मैं direct bit of formula को rearrange करके लिख रही हूँ ठीक है? 1 upon F minus 1 upon U ठीक है? 1 by F की जग़ा पर क्या रख देंगे? minus 1 by 30 minus 1 by 30 यह negative formula का negative है 1 by U की जग़ा पर क्या रख देंगे? minus 1 by 2 sorry, minus 1 by 20 अब क्या करेंगे? bracket खो लेंगे? negative negative positive हो जाएगा तो minus 1 by 30 plus 1 by 20 इसको solve कर लो बेटा 30 में क्या multiply करेंगे? इतना आजाएगा? 20 कर दो ते हो जाएगा minus 20 plus 20 में क्या multiply करेंगे? इतना आजाएगा? 30 कर दो क्यों जाएगा? 30 ठीक है? तो minus plus क्या होता है? minus यानि कि 30 में से 20 minus कर दो 10 आजाएगा sign लेंगे बड़े नंबर का 20 और 30 में बड़ा नंबर कौन सा है? तो sign क्या होता लेंगे? positive यहाँ पर भी positive by 30 into 20 कुछ कटे का बिलकूल कटे का नीचे का एक जुरू उपर की जुरूचे कर जाएगा क्या बचा? क्या बचा बचा, क्या बचा? 1 upon V is equals to 1 by 30 into 2 कर दो 60 हो जाएगा तो यहाँ से V की value आ गई कितनी आ गई V की value? 60 centimeter कितनी आ गई बच्चो V की value? 60 centimeter आ गई negative में आई है, positive में आई है सवाल क्या था? सवाल था कि आपको position और image का nature बताना था और मैंने आप से काता है कि एक बार आप position निकाल लो तो फिर image का nature निकालना आपके लिए मुश्किल नहीं होगा आप बोलोगी कि माम यहाँ पर तो image का जो distance है वो तो positive में है, मतलब गड़बड हो गई माम क्योंकि concave mirror तो real or inverted image बनाता है इमेज का बननी चाहिए नेगेटिव एक सेक्सस पर तो image distance भी negative मैंना चाहिए लेकिन बटा तुम भूल गए वो आखरी वाला केस जब अपन object को रखते थे mirror के polar focus के बीच में तो image का बनती थी? कैसी? virtual erect कहा mirror के पीचे तो उस case में तो image का distance क्या होना चाहिए था? positive होना चाहिए था तो अगर यहां पर image का distance आपका positive आ रहा है तो घवराने की बात नहीं है इसका मतलब यह है कि image का nature क्या होगा? image का nature होगा virtual and erect जो भी यहां पर concave mirror लिया हुआ है उसके pole और focus के बीच में रखा गया होगा object इसने उसकी image का बनी behind the mirror कितने दूरी पर 60 cm की दूरी पर तो nature क्या होगा virtual और erect तो घवराना नहीं है ठीक है ले लो इसका screenshot ले लो और क्या चलो वैसे भी समझ में आ रहा था ना कि radius of curvature मतला focal length कितनी थी focal length 30 cm जैसे कि आपका concave mirror था योगया pole योगया focus योगया center of curvature तो radius of curvature कितना दिया था 60 cm तो focal length अपने किती दिका ली focal length निका ली अपने 30 cm मतला कि focus और pole के बीच का distance कितना था नीचे लेकिए हूँ focus और pole के beach का distance कितना था 30 cm और object को mirror के pole से कितनी दूरी पर रखा गया था 20 cm की दूरी पार मतलब की object आपका यहां कहीं था वह object distance भी cm है और focal length इस cm है मतलब की object कहां रखा है focal length के अंदर focus और pole के बीच में तो में तो virtual बननी थी ना फिर चलो आगे बढ़ते हैं यह उसी का solution है आप चाहो तो screenshot ले सकते हैं आगे बढ़े हाँ हाँ find the size size छोड़ दो अभी size नहीं निकालेंगे अपन क्योंकि अभी आपनने magnification नहीं पड़ा है nature and position of the image formed when an object of size इभी छोड़ दो is placed at a distance of size की बाते बेटा अपन magnification को पढ़ने के बाद ही कर पाएंगे ठीक ना is placed at a distance of 15 cm from a concave mirror of focal length 10 cm focal length कितनी ही बेटा concave mirror है focal length कितनी है minus 10 cm कितना दिया हुआ object distance minus 15 cm क्या करना है image की position और उसका nature बताना है तो आजाओ निकालते हैं अपन वो लगाते हैं मिरा फॉर्मुला ठीक है तो one upon v is equals to one upon f minus one upon u one by f की जगह पर क्या रख देंगे minus one by 10 यह negative formula का negative है one by u की जगह पर क्या रखेंगे minus one by 15 रैकेट खुरेंगे negative positive हो जाएगा तो minus one by ten plus one by 15 करो वही यह solve क्या करें आब इसको 10 में क्या multiply करें इतना आ जाए 10 कर दो तो minus 15 plus 10 minus plus क्या होता है minus 15 में से 10 minus कर दो कितना आ जाएगा 5 sign लेंगे बड़े number का कौन सा बड़ा number 15 by 10 into 15 five threes आ कितना होता है 15 यह कट गया बचा कितना one upon v is equals to minus one by 10 into 3 की मतलब 30 minus one by 30 तो वी की वैलू यहाँ पर कितनी आ गई बटा minus 30 cm आ गई आ गई आ गई इमेज दिस्टन्स आ गया कुछ नहीं बटा बस वैलू स्पूट करके यहाँ पर हमने वी की वैलू नेका लिए कितनी minus 30 cm वी की वैलू minus 30 cm आ रही इसका मतलब क्या नेकिटिव सांग बता रहे कि इमेज क्या है इमेज है रियल इनवर्टेड नेजर पूछा गया था न तो बता दिया हमने नेचर नेचर और पोजिशन दोनों पूछा पूछा था तो पूजिशन बताना कि मिरर के सामने 30 cm की दूरी पर बनेगी इमेज और नेचर कैसा होगा रियल इनवर्टेड क्योंकि साइन क्या रहा है नेगेटिव ठीक है इसका भी तुम ले ही लो स्क्रीन शॉट और क्या कि आगे बाद सब को समझ में आगे बढ़ते हैं मुलनों अन अब्जेक पांच सेंटीमीटर हाए छोड़ दो हाइट से अभी हमें मतलब नहीं है इस प्लेज अट डिस्टंस ऑफ 10 सेंटीमीटर फ्रमा कॉन्वेक्स मिरर कॉन्वेक्स मिरर रहे बेटा जिसका रेडिस ऑफ कर्विचर आपको दियो है 30 सेंटीमीटर तो फोकल लेंद कितनी हो जाएगी इसकी आधी याने की 15 सेंटीमीटर नेगेटेव पॉजिटेव पॉ इस इमेज बनाएगा कोई कंदी इसमें होनी नीचाहिए बस पॉजिजिन पता कर लो कैसे करेंगे लगा देंगे मिरर फॉर्मिला और क्या वन एपन वी इस इक्वलस टूब अपन एफ माइनस वन अपन यू वन बाइफ की जगह पे क्या रखेंगे प्लस बाइफ फिटीन प्लस क्यों क्योंकि कॉन्वेक्स मिला रहे यह नेगेटिव फॉर्मिला का नेगेटिव है वन बाइफ यू की जगह पे क्या रखेंगे अनो अबजेक्ट इस प्लेज अट डिस्टेंस ऑफ ओके ऑप्जेक्ट डिस्टेंस यहां पर आपको बिटा दिया हुआ है दस सेंट के ब्रैकिट नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा तो 1 बाइ 15 प्लस 1 बाइ 10 कितना हो जाएगा बिटा यह मुझसे बंद बोला कॉमन फेक्टर लेने के लिए मैं तो इसी सॉल्व करूंगी 15 में क्या मुल्टिप्लाय कर इतना आ जाए 10 कर दो 10 में क्या मु 25 और कट सकता है 5 1s are 5 5 2s are 10 नीचे क्या बचा 3 2 2 मतलग कि 6 तो अपन कहां थे अपन थे 1 by V is equals to 1 by 6 तो V की वैल्यू कितनी आ जाएगी V की वैल्यू आजाएगी 6 cm ना हाँ सेंटीमेटर नेगेटिव आई पॉसिटिव आई पॉसिटिव आई पॉसिटिव आई पॉसिटिव आना ही चाहिए था क्यों पॉन्वेक्स मिला रहे हमेशा वर्च्वली में ची बनाएगा तो फोकल लेंग्स से लेकरके इमेज जिस् लेकर्ण नुमेरिकल ठीक है चाहिए आगे बढ़ते हैं यह बेटा उसी का सल्यूशन है आप चाहो तो इसका भी ले सकते हूँ उसके चोटा नेक्स कुश्यों वाट इस पॉसिटिव आज इमेज की पॉसिशन पूची गई है वेन अन अब्जेक्ट इस प्लेस अड़ेंस of 20 cm चाहे कुछ भी हो, object distance अमिशन negative ही होगा from a concave mirror of focal length 20 cm मुझे लगता है कि यहाँ पर तो calculation करने की जरूवत ही नहीं है क्यों? mirror कौन सा है? concave है focal length कितनी दी होई है? 20 cm और object को भी mirror से 20 cm की दोरी पर रखा है यह समझ रहे हो की नहीं समझ रहे हो? इसका मतलब यह है कि बेटा object को focus पर ही बिठा के रखा है तो जब object focus पर होता है तो उसकी image कहां बनती है बहुत दूर, कितने दूर? infinity पर याद करो न वो वाला case जब object को अपन concave mirror की focus पर रखता है तो parallel reflected rays मिलती है, जिनके लिए अपन बोलता है कि यह बहुत दूर मिलेंगी, कहां मिलेंगी infinity पर मिलेंगी तो यहाँ पर बिठा image कहां बनेगी infinity पर बनेगी, लेकिन फिर भी अपन एक बार proof करके देख लेता है लगा देंगे mirror formula यहाँ पर 1 upon क्या निकालना है भी निकालना है न तो 1 upon f minus 1 upon u कर देता है 1 by f की जगा पर क्या लिख देंगे minus 1 by 20 यह formula का negative है 1 by u की जगा पर क्या लिखेंगे minus 1 by 20 ठीक है, यह बेटा आपका minus minus जो है से plus हो जाएगा, कुछ इस तरीक है से आपको जो v है वो उको मिला करके आजाएगी कित्ती infinity ठीक है, यह इसका solution आप इसका भी ले सकते हो 1 by v is equals to ultimately वो 0 आजाएगा तो v कितना हो जाएगा infinity, ठीक है आगे बढ़ते है a concave mirror of focal length again concave mirror तो focal length जो भी होगी वो negative में ही होगी minus 30 centimeter is placed at a distance of 90 centimeter from the wall अचा, concave mirror जिसकी focal length इतनी है और उसको एक दिवार से बिटा 90 centimeter के दूरी पर रखा है how far from the wall should an object be placed so as to get its real image on the wall मालो कि यह wall है और इसके सामने यह concave mirror है तो wall और mirror की बीच का distance कितना है बिटा wall और mirror की बीच का distance कितना दिया हुआ है is placed at a distance of 90 centimeter यह distance 90 centimeter है अब सवाल क्या है how far from the wall an object should be placed so as to get its real image on the wall कि suppose यहाँ पर हम कही object को रख दे रहे हैं ताकि इसकी इस object की real और inverted image मिले कहाँ wall पर wall पर बेटा इस object की real image मिलनी है वैसे भी real image ही तो आपन wall और screen पर obtain कर सकता है न तो सवाल यह नहीं है कि object distance आपको निकालना है नहीं आपको बेटा यह वाला distance निकालना है wall और object के बीच का distance निकालना है wall पर image बन रही है और आपको यह बताना है कि wall और object के बीच के distance कितना होगा आई बात समझ में तो एक काम करते हैं आपन आपन यहाँ पर mirror formula लगा सकते हैं आप बुलोगे कि मैं कैसे लगाएंगे object कितने दूरी पर रखा है mirror से यह यह दूरी object distance तो हमको दिया ही नहीं गया है हमको बस इतना दिया हुआ है कि focal length इसकी 30 cm है और wall और mirror के बीच का distance कितना है यह नहीं दिया गया कि object और mirror के बीच का distance कितना है दिया ही नहीं गया object distance नहीं है image distance भी नहीं है तो मैं अकेले focal length से जो है न हम mirror formula कैसे लगाएंगे अरे बुद्दू यह जो 90 cm दिया हुआ है न यह क्या है यह image distance भी तुमसे क्या बोला गया कि mirror और wall के बीच का distance कितना है नब्बे सेंटीमीटर और wall के बीच कितना है नब्बे सेंटीमीटर और image बन कहां रही है देखो मैंने यह पर बनाया भी हुआ है image बन कहां है वाल के उपर ही तो बन रही है न तो वाल और mirror के बीच का जो यहां पर आपको डिस्स दिया है 90 सेंटीमीटर यह एकचली बेटा क्या है यह image distance ही है 90 सेंटीमीटर माइनस 90 कि क्यों image का बन रही है वाल पर ही तो बन रही है न अभी के लिए यह क्या है यह अपनी क्रीन वाल जहां पर इमेज बन रही है तो इमेज और मिलर के बीच के इसके तना है 90 cm अब लगा सकते हो मिलर फॉर्मला ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निकालने के लिए आपके पास इतना डिस्टेंस ओल्रेडी है इतने में से आप यह वाला डिस्टेंस तो आपके पास यह वाल यह यह एक पास एक देंस दो कैसे निकालेंगे अध्य वर अइप नयू यहा एसे कर दो ना रुको वन अपों वी प्लस वन अपों यू इस एकवास टो वन अपान वी कर दो 1 अबाइव की जगह पर क्या रखोगे-1 बाइट तर्टी यह नेगेटिव इन एक नेगेटिव ह अब है क्या पर लिख देंगे minus 1 by 90 क्योंकि पिटा जो भी चीज जो भी image screen पर obtain होती है वो really होती है मतला negative x-axis पर बनेगी है ना तो image distance यहाँ पर क्या होगा negative ही होगा minus 1 by 90 solve करें negative negative खोल दो तो positive बन जाएगा बना bracket खोल दो तो negative negative positive बन जाएगा minus 1 by 30 plus 1 by 90 ठीक है अब इसको और solve कर दो मुझसे बहुत बोलना वो लेने के लिए common factor लेने के लिए मैं तो ऐसी solve करती हूँ 30 में क्या multiply करें है ना यह 30 में क्या multiply करें इतना आ जाए 90 कर दो तो यह minus 90 क्यों कि यहाँ पर देखो sign अपना क्या है negative है यह positive है और यहाँ पर negative है तो minus 90 plus यह वाला plus 90 में क्या multiply करें कि इतना आ जाए 30 कर दो तो minus plus क्या होगा minus 90 में से 30 minus कर दो कितना आ जाएगा 60 और sign कौन से लेंगे बड़े नंबर का बिटए तुमको यह sun में आ रहे की नहीं आ रहा यह अपना आ गया था अब अब अपन इसको सब्सक्राइब करें 30 में क्या multiply करें कितना आ जाए 90 कर दो तो यहां पर यह negative हो जाएगा minus 90 हो जाएगा ठीक है करो इसको कितना हो जाएगा यह नीचे आ जाएगा कितना अच्छा साइन लेंगे बड़े नंबर का 90 और 30 में बड़े नंबर कौन सा है साइन क्या उसका negative है तो वही ले लेंगे बाकी 30 by 90 कटेगा बिल्कुल कटेगा नीचे का एक 0 उपर की 0 से कट जाएगा 3 या एक काम करो ना इसको ऐसे काटो नीचे का एक 0 उपर की 0 से कट जाएगा 3 1 जा 3, 3 2 जा 6 क्या बचा 1 upon u नी काल रहे थे ना अपन हाँ तो 1 upon u minus sorry 1 upon u is equals to minus 2 by 90 अभी और कटेगा पहले आप इसको सीधा कर लो है ना u is equals to minus 90 by 2 कर लो तो 90 by 2 कितना होता है 45 तो जाएगा आपका minus 45 cm object distance मिटा कितना आ गया minus 45 cm आ गया easy था वही हमने simple क्या करा focal length और v की value पुट करके mirror formula लगा करके हमने object का distance निकाल लिया mirror से कितना minus 45 cm object distance है negative में तो आ नहीं था है ना मतलब आपके पास अब यह वाला distance आ गया अब आपके पास यह वाला distance आ गया object और mirror की बीच का कितना है 45 cm image या wall और क्या बोलते है mirror की बीच का distance कितना था 90 cm object और mirror की की बीच कितना आ गया 45 cm तो बेटा इतने में से इतना minus कर दो तो 90 में से नभे में से 45 minus कर दो कितना आ जाएगा 45 आ जाएगा मतलब की वाल और object की बीच का distance कितना आ गया 45 cm यही आपको निकालना था ठीक है तो बेसिकली अमने कर रहा क्या है बेटा image distance minus object distance कर दिया है ठीक है चलो आई होप यह वारा question आपको समझ में आ गया हो आप चाहो तो इसका भी ले सकते हो screenshot ठीक है so that's all आज के session के लिए बस इतना ही आज अपने सारे कुछ basic numericals अपने solve कर लिए अब अपन मिलेंगे अपने अगले session में हम क्या करेंगे magnification पढ़ेंगे और फिर उसके अगले session में फिर हम अच्छे से और कई सारे numericals solve करेंगे ठीक है तब तक आप क्या करोगे आप visit कर सकते हो हमारा ये प्यारा सा channel जहाँ पर हम एक दम आपको quality video lectures provide कर रहे हैं अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो आप इसको please like करेगा share करेग अपने friends में अपने family में अपने friends वाले group में और चैनल को subscribe भी करके जाएगा उसके अलावा एक चोड़ी सी जनकारी में आपको और देना चाहती हूँ कि अब definite success का बेटा